नमस्कार दोस्तों, welcome to the S P Sharma classes. आज आज की इस वीडियो में हम आपके साथ डिस्कस करेंगे कुछ वैकेंसी आई है PGT लेवल की, जिनका नवंबर में एग्जाम होना है। तो कौन कौन से सब्जेक्ट की वैकेंसी है उनके बारे में बात करेंगे। यहाँ पे लिस्ट ऑफ सब्जेक्ट दिए गए हैं, ऑनलाइन स्क्रीनिंग टेस्ट होना जिनका PGT लेवल पे भी, TGT और PRT पे भी। तो अगर देखें PGT की, तो PGT में अकाउंट है, बायो है, बायोटेक्नोलॉजी है, बिजनेस स्टडी है, केमिस्ट्री है, Computer Science है, ठीक है, इकोनॉमिक्स है, इंग्लिश है, फाइन आर्ट है, geography, Hindi, history, home science, informatics, practices, mathematics, physical education, physics, political science और साइकोलॉजी। अगर Computer Science वाले कैंडिडेट्स के बारे में हम बात करें तो Computer Science के कैंडिडेट के लिए दो पोस्ट यहाँ पे क्रिएट हो रही है PGT में, और वो दो पोस्ट कौन सी है? पहली पोस्ट अगर आप देखेंगे यहाँ पे PGT Computer Science की है और ये PGT IP की है, इंफॉर्मेटिक्स प्रैक्टिसेस की, दोनों ही Computer Science से रिलेटेड है, ठीक है। तो दो पोस्ट यहाँ पे मिल रही हैं आपको, एक की जगह दो मिल गई, ये बेटर वे हो गया है। फिर TGT की अगर बात करें तो TGT में हमारे पास जो वैकेंसी है, पहले में Computer Science की TGT में भी वैकेंसी है, English, Hindi, mathematics, physical education, Sanskrit, science, SST, और PRT में फिजिकल एजुकेशन और PRT विदाउट फिजिकल एजुकेशन। तो इन पोस्ट पे वैकेंसीज आई हुई हैं। इनकी कुछ एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की भी हम बात कर लेते हैं। तो अगर हम PGT लेवल की बात करें, PGT लेवल में सारे सब्जेक्ट की ये वैकेंसी आई कहाँ है? आर्मी पब्लिक स्कूल में वैकेंसी है, ठीक है। और अगर हम बात करते हैं पोस्ट ग्रेजुएट में, post graduate essential and other qualification less PGT computer science, PGT IP and PGT physical education, मतलब इनको छोड़ के बाकी के लिए है। CS, IP और फिजिकल एजुकेशन को छोड़ के बाकी सबके लिए क्या-क्या रिक्वायरमेंट है उनके बारे में यहाँ पे बात करी गई है एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के लिए। यानी एमए या एमएससी होना चाहिए कोर्स, <clears throat> ठीक है, उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट में 50% मार्क्स होने चाहिए। पोस्ट ग्रेजुएशन में मिनिमम 55% मार्क्स हो और इक्विवेलेंट ग्रेड या 3 ईयर इंटीग्रेशन बीएड एमएड हो, ठीक है। या तो आपके पास 2 ईयर का पोस्ट ग्रेजुएशन हो, ठीक है, और of regional college of education of NCERT से, या आपने पोस्ट ग्रेजुएशन कहीं से भी किया हो तो 55% मार्क्स चाहिए, ठीक है। इसके साथ इसमें लिखा मास्टर डिग्री रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से, एक पोस्ट ग्रेजुएशन होती है, एक मास्टर डिग्री होती है हमारे पास, डिप्लोमा भी होते हैं कुछ पोस्ट ग्रेजुएशन के, तो वहां पे 50%। सिंपल सी बात है, PGT इंग्लिश के लिए एमए इंग्लिश में होना चाहिए, हिंदी के लिए हिंदी या संस्कृत में हो, इकोनॉमिक्स के लिए इकोनॉमिक्स में हो, ज्योग्राफी, हिस्ट्री, सबका अपना मास्टर डिग्री होनी चाहिए उसमें, ठीक है। मास्टर डिग्री के साथ साथ इसमें बाद में <clears throat> जो है बीएड वगैरह भी मांगी जाती है इसमें, जैसे यहाँ पे लिखा इंटीग्रेटेड बीएड या एमएड होना चाहिए, तो वो भी हमारे पास यहाँ पे मांगा जाता है। इसके बाद अगर हम यहाँ पे बात करें Computer Science और IP के सब्जेक्ट्स के बारे में, इनकी क्वालिफिकेशन क्या है, तो जो क्वालिफिकेशन बेसिकली केवी की है वही क्वालिफिकेशन यहाँ पे दी है, पचास percent marks in aggregate in any of the following. BE BTech में, बीई किया हो या बीटेक किया हो, CS या आईटी से, बीई या बीटेक किसी भी स्ट्रीम से किया है तो उसके बाद पोस्ट ग्रेजुएशन Computer Science में हो, एमएससी हो या एमसीए हो, Computer Science में एमएससी या एमसीए हो, बीएससी Computer Science या बीसीए में किया हो तो उसके बाद बीसीए वालों को पोस्ट ग्रेजुएशन किसी भी सब्जेक्ट में हो सकती है, ठीक है। ये क्वालिफिकेशन की एलिजिबिलिटी है। उसके बाद पोस्ट पीजीडीसीए का डिप्लोमा हो वो भी कर सकता है, बी लेवल का डिप्लोमा हो वो भी कर सकता है, इंग्लिश और हिंदी आनी चाहिए। बीएड मैंडेटरी नहीं है, लेकिन आगे प्रमोशन के लिए आप बीएड होनी चाहिए, ठीक है। IP के लिए भी सेम क्वालिफिकेशन दी हुई है, यहाँ पे सेम क्वालिफिकेशन है और इसमें लिखा है देखो यहाँ पर कि BEd is not mandatory for PGT computer science as per KV संगठन रिक्रूटमेंट रूल, ठीक है। जैसे केवी में <clears throat> हमारे पास PGT Computer Science नहीं होता, ऐसे ही इसमें नहीं है। बाकी प्रमोशन के लिए आपको जरूरत पड़ेगी, यानी वाइस प्रिंसिपल वगैरह। अब यहाँ पे जब हम प्रमोशन की बात कर रहे हैं तो बहुत सारे बच्चों पे ये रहता है कि आर्मी पब्लिक स्कूल में तो कॉन्ट्रैक्ट बेस पे वैकेंसी निकलती है, लेकिन आप यहाँ पे देखेंगे कि यहाँ पे लिखा हुआ है कि ये वैकेंसीज <clears throat> दो तरीके की हैं, एक रेगुलर वैकेंसी है और एक फिक्स टर्म की वैकेंसी है। रेगुलर मतलब एक तरह से परमानेंट वैकेंसी हो जाएँगी, फिक्स टर्म की आपकी कॉन्ट्रैक्ट बेस पे होंगी, एक साल की दो साल की, इस तरीके से चलती है। तो वैकेंसी यहाँ पे रेगुलर है। इनका सिलेक्शन का प्रोसीजर क्या होने वाला है? सिलेक्शन का प्रोसीजर उसके लिए एक ऑनलाइन स्क्रीनिंग टेस्ट होगा। जो ऑनलाइन स्क्रीनिंग टेस्ट है वो तेईस और चौबीस नवंबर को होगा, जिसमें पच्चीस नवंबर रिजर्व डे रखा गया है। अगर कैंडिडेट ज्यादा हो जाते हैं तो पच्चीस को भी ये शिफ्ट हो सकता है, ठीक है। तो तेईस और चौबीस जो है नवंबर को एग्जाम होना है। जब इसका स्कोर कार्ड आ जाएगा, रिजल्ट आ जाएगा, उसके बाद जो है आपका एक ऑनलाइन स्क्रीनिंग टेस्ट के बाद आपका एक टीचिंग स्किल और कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट होगा। तो रेगुलर जो कैंडिडेट होंगे उनको मिनिमम पचास परसेंट मार्क्स लाना जरूरी है, और जो फिक्स टर्म के कैंडिडेट होंगे उनके लिए चालीस परसेंट मार्क्स के लिए बात करी गई है, ठीक है। जिन्होंने पहले से ही किया हुआ है ऑनलाइन एग्जाम पास आर्मी पब्लिक स्कूल का, तो उनके लिए कोई जरूरी नहीं है ये टेस्ट देना, ठीक है। वो अपने पुराने स्कोर कार्ड से ही आगे इंटरव्यू के लिए प्रोसेस कर जाएँगे, ठीक है। या अगर कोई इम्प्रूव करना चाहता है अपना स्कोर तो वो एग्जाम दे सकता है, ठीक है। इसके बाद क्या होगा, यहाँ पे इंटरव्यू होगा। इंटरव्यू में जो है बेसिकली अलग-अलग <clears throat> जो स्कूल होंगे वो वैकेंसी निकालेंगे और न्यूज़पेपर में, स्कूल की वेबसाइट में या नोटिस बोर्ड के थ्रू वहाँ पे वैकेंसी निकलेंगी। और वैकेंसी निकलने के बाद जो है वहाँ पर हमारे पास इंटरव्यू कंडक्ट होगा, कॉल होगी इंटरव्यू सिलेक्शन। उसमें इंटरव्यू में सबसे पहले क्या होगा, एक आपका इवेल्युएशन होगा टीचिंग स्किल का और कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट का, जिसमें अगर कोई लैंग्वेज टीचर है तो उनके लिए एसे राइटिंग और कॉम्प्रिहेंशन का पंद्रह पंद्रह मार्क्स का टेस्ट होगा, और बाकी जो है उनको क्लास में टीचिंग करके दिखा, पूछा जाएगा, भाई टीचिंग करके दिखाओ और इंटरव्यू होगा, ठीक है। तो ये प्रोसेस होने वाला है। तो इसके बाद जो है अगर हम यहाँ पे बात करें तो ये बीएड वगैरह बाकी सब्जेक्ट के लिए, कंप्यूटर वालों के लिए नहीं है। एज की बात करें तो एज 40 ईयर है, यहाँ पे मैक्सिमम 40 साल की एज दी गई है, ठीक है। तो एज की क्राइटेरिया, फ्रेश कैंडिडेट जिनको टीचिंग का एक्सपीरियंस नहीं है उनको 40 साल है, जिनको टीचिंग का एक्सपीरियंस है, ठीक है, तो एक्सपीरियंस वालों को 5 साल का, 7 साल का है, 9 साल का। जिनको 5 साल का एक्सपीरियंस है उनकी पैंतीस पैंतालीस साल है, 7 साल के एक्सपीरियंस वालों को 50, 9 साल के एक्सपीरियंस वालों को 57 साल की एज लिमिट दी गई है, ठीक है। आर्मी स्पाउस, ठीक है, यहाँ पे उनके लिए भी प्रेफरेंस किया गया है, आर्मी स्पाउस के लिए दी गई है ये। अदर्स के लिए अगर हम बात करें तो minimum teaching experience required in last 10 year before applying. Fresh candidate के लिए 40 साल है, बाकी के लिए 57 साल है, ठीक है, 5 साल के। तो इस तरीके से है। डेट एग्जाम की 23 और 24 को है, 25 तारीख रिजर्व डेट है, एग्जाम सेंटर जो है बाद में होगा। अब यहाँ पे जो एग्जाम होने वाला है वो 200 मार्क्स का होने वाला है, जिसमें <clears throat> 100 मार्क्स का कॉमन होगा जो PRT मतलब कॉमन जनरल पेपर होगा, और 100 मार्क्स का आपका TGT या PGT जिसके लिए आप अप्लाई कर रहे हैं आपके सब्जेक्ट का पेपर होगा। वन बाई फोर की इसमें नेगेटिव मार्किंग होनी है। 200 नंबर का क्वेश्चन पेपर आएगा आपके पास एमसीक्यू टाइप का, ठीक है। यहाँ पर जो है फाइनल ढाई सौ रुपये इसमें वो है, अगर इसको डुप्लीकेट स्कोर आपको निकलवाना है उसका चार्ज है ये तो।
आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। अब इसमें यह भी दिया हुआ है कि आपको टेन परसेंट टोटल जो क्वेश्चंस होंगे उनका ब्लूप्रिंट जो पुराने पेपर हैं उनसे ही मिल जाएगा। टेन परसेंट क्वेश्चन उसी तरीके के आएंगे। अगर आपको ये वाले प्रीवियस ईयर के आर्मी पब्लिक स्कूल के क्वेश्चन पेपर चाहिए तो आप ऑनलाइन भी आर्मी पब्लिक स्कूल की वेबसाइट से ले सकते हैं, या आपको हमारे वेबसाइट पे यहाँ पे एक बुक मिलेगी, ये C S cracker volume two. ये C S cracker volume two वाली जो बुक है, इस वाली बुक में आपको आर्मी पब्लिक स्कूल के भी, एनवीएस के भी, KVS के भी, एच टेट के भी, यूपीएलटी के भी, डी ट्रिपल एस बी के सबके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर मिल जाएंगे Computer Science के। ठीक है, तो <clears throat> इसके बाद यहाँ पे रजिस्ट्रेशन जो शुरू है वो दस सितंबर से पच्चीस अक्टूबर तक है। दस तारीख से स्टार्ट हो गए हैं, पच्चीस अक्टूबर लास्ट डेट है। ठीक है, एडमिट कार्ड बारह नवंबर को आ जाएंगे, तेईस चौबीस को आपका एग्जाम होना है, दस दिसंबर को आपका रिजल्ट आ जाएगा। तो ये इसके बारे में यहाँ पे इंफॉर्मेशन थी एग्जाम के बारे में। ठीक है, तो यहाँ पे आपको क्वालिफिकेशन के बारे में भी आपको बता दिया है मैंने, किस तरीके की क्वालिफिकेशन रहने वाली है। ठीक है, किस तरह का पेपर का लेवल रहने वाला है। तो एलिजिबल Teaching नाइन से ट्वेल्थ वाले PGT जो है नाइन से ट्वेल्थ के लिए करेंगे। वहाँ पे फिजिकल एजुकेशन के लिए बीपीएड वगैरह मांगी गई है। अब अगर हम TGT की बात करें तो TGT में क्वालिफिकेशन ग्रेजुएशन लेवल पे मांगी गई है। TGT के फिजिकल एजुकेशन है उसी तरह से हमारे पास मांगी गई है यहाँ पे। ठीक है, PRT की भी मांगी गई है, उसमें प्राइमरी Teaching का होता है। अब देखो यहाँ पे क्वेश्चंस के बारे में हम बात करते हैं, ब्लूप्रिंट क्वेश्चन पेपर का क्या होगा, प्राइमरी टीचर का, TGT का और PGT का। तो आप इस पीडीएफ में वैसे देख सकते हैं, हम अपलोड कर देंगे पीडीएफ यहाँ पे। आप इसमें देखेंगे कि दो सौ क्वेश्चन का पेपर होने वाला है PGT का, जिसमें सेक्शन ए में बेसिक जीके और करंट अफेयर आएगा। पाँच परसेंट यानी दस question from serial number one से टेन तक के आएंगे इसमें। ठीक है, तो सेक्शन ए में नेशनल लेवल के करंट अफेयर, इंटरनेशनल लेवल के event, global event. Section B में pedagogy, curriculum, educational policy matters आएंगे, बीस क्वेश्चंस होंगे। ठीक है, ग्यारह से तीस नंबर तक के, यानी दस परसेंट, दस परसेंट पूरे पेपर का, दो सौ क्वेश्चन का। फिर एकेडमिक प्रोफेंसी होगा यानी पिचासी परसेंट, एक सौ सत्तर क्वेश्चन इकतीस से, उसमें सब्जेक्ट नॉलेज के होंगे, एनसीईआरटी लेवल का नाइन्थ से ट्वेल्थ तक का, यानी आप कंप्यूटर का भी दे रहे हैं तो सिलेबस आपका Computer Science का भी वही रहने वाला है जो एनसीईआरटी का है, यानी KVS के सिलेबस को आपको फॉलो करना है। बेसिक यहाँ पे आएगा, मॉडरेट लेवल के आएंगे, बेसिक क्वेश्चन पैंतीस परसेंट, बीस परसेंट क्वेश्चन मॉडरेट लेवल के, और हाई है बीस परसेंट जो है आपकी डिफिकल्ट लेवल, दस परसेंट और हायर ऑर्डर के आएंगे।
ठीक है, पोस्ट ग्रेजुएशन लेवल के, ठीक है, ये आ जाएंगे आपके पास। तो मतलब आपका जो सिलेबस होने वाला है 9 से 12 तक का जो सिलेबस होता है वो आपको पढ़ना है, ठीक है। ये हमारे पास सिलेबस भी इन्होंने बता दिया कि एनसीईआरटी का जो सिलेबस है यानी सीबीएसई का जो सिलेबस है 9 से 12 तक का, Computer Science वाले कर रहे हैं तो Computer Science वालों को वही सिलेबस पढ़ना, CS और IP का जो इलेवन ट्वेल्थ में दिया गया है। बाकी नाइन टेंथ में उनको थोड़ी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पढ़ी जाती है, तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इलेवेंथ में भी पढ़ाई जाती है, उसको भी आप देख लेंगे यहाँ पर, ठीक है। एच टी एम एल वगैरह बेसिक चीजें नाइन टेंथ वेब में आई टी में वो पढ़ाई जाती है, उनको आपको कर लेना है, ठीक है। तो ये आपका सिलेबस है। अगर इस सिलेबस के अकॉर्डिंग, Computer Science के सिलेबस के अकॉर्डिंग आपको बुक चाहिए तो ये वाली बुक हमारे पास CS Cracker वॉल्यूम 3 है। इस वाली बुक में आपको थ्योरी के साथ पूरा एनसीईआरटी का सिलेबस मिलेगा, CS का भी IP का भी पूरा सिलेबस CS Cracker वॉल्यूम 3 में आपको मिलेगा। आपको अगर इसका कोर्स चाहिए, वीडियो रिकॉर्डेड कोर्स, तो आप यहाँ पे कोर्सेज में जाके यहाँ पे KVS वाला जो सिलेबस है वही इसका सिलेबस होने वाला, तो आप यहाँ पे KVS EMRS PGT CS का ये कोर्स ले सकते हैं, ये बैच। इसकी फीस बहुत ही नॉमिनल फीस है, पूरे सैंपल पेपर भी हैं, प्रीवियस ईयर के पेपर और पैडागोजी से रिलेटेड भी हैं, पीडीएफ Notes भी हैं, बुक्स भी हैं, ठीक है, पीडीएफ में, और हमारे पास सारी थियोटिकल सब चीजें इसमें दी गई हैं। यहाँ पर आपको मिलेगा, अगर आपको नवंबर में पेपर होना, 3 महीने का कोर्स है, तो 3 महीने का कोर्स ग्यारह सौ निन्यानवे रुपये में आपको मिल जाएगा, ठीक है। ये पीडीएफ जो है नोटिफिकेशन की, आप यहाँ पे जाएंगे, अगर Website पे अगर आप देखेंगे यहाँ पे सिलेबस का ऑप्शन होता है, सिलेबस के ऑप्शन में हम यहाँ पे एडवर्टाइजमेंट में इसको अपलोड कर देंगे, तो आप यहाँ से इसको देख सकते हैं, ठीक है। आपको कोई और डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।